शहर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले शहर की ठकसेन प्रीती जोती मैदास ने आखिरकार अपनी वकिल रहूल गुलहाने के साथ पाचपावली ठाने में जाकर खुद को सरेंडर कर दिया अगली कारवाई के लिए पुलीस ने उसे कोट में पेश किया पिछले कई दिनों से शहर के तीन पुलीस ठाने के पुलीस वालों के नाक में दम कर रखा था ऐसी शातिर ठकसेन आरोब जिस पर किया गया है ऐसी पृती जोती में दास आखिरकर अपने वकिल राहुल गुलाने के साथ पाचपावली ठाने में खुद को सरेंडर किया पृती दास के उपर अलग-अलग धाराओं के तहत खंडरी 420 के तहत अपराद दर्च किये गये है पाचपावली पूलिश्टेशन लगण पूलिश्टेशन और जैदीपट का पूलिश्टेशन यहां पर उसके खिलाब में गुने दाकले तीनों पूलिश्टेशन की तीमें सहीपत रूप से उसको दून रही थी आकर में पदेशान होकर आज वह ग्यारा बजे इतना ज्यादा से ज्यादा चाहिए उतना पीसर लेंगे सर्फ पुलिस के उपर में दबाव बना हुआ था इतने दियों से कि वे ऐसे मैला को आखिरकार जो मतलब गिरफतार नहीं कर पाई ती चाह चल रहा था तो तीन-चार दिन का हुए दर्मियान पुलिस के आपके लि पुलिस निरिक्षक मेरे जेव में है इस प्रकार का दावा करने वाली प्रिती जोती में दास की जेव से मात्र आईपीसी की धारा 310 बटे बिस बिस सेक्षन 384 खंडरी और धारा 420 धोका धड़ी निकली है आईपीसी की धारा 384 और 420 के तहत आज पुलिस थाना पाचपाली में आना पड़ा और उसने वहाँ पे अपने वकिल के साथ आके समरपन किया है और आगे की कारवाई पुलिस द्वारा जारी है क्योंकि अभी पृतिदास इस आरोपी को कोट में पेश किया जाएंगा अब कोट कितरी दिंग क्या उसे पिस्यार देता है और इस घटना में जो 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 जिनकी जिनकी लिप्तता है उन लोगों को भी उन लोगों की जाँच करने का काम भी अब पुलिस के सामने में आख खड़ा हुआ है कुछ महिला ही हमारे साथ में भी बात करते हुए उन्हें ने ये कहता कि पृतिदास ने लाखों का चूना लोगों को ठकसन के तौर पे लगाया है अब इस बात में कितनी सच्चाई है या कितनी जुटलाई ये गई ये बात है ये तो समय और वक्त का तकाजा देखे कोट इसके लिए निरने देगा कोट का जब तक निरने नहीं आता और पुलिस की पूरी कानुनी कारणा जब तक पूरी नहीं होती